नमस्कार दोस्तों, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 की तैयारी के क्रम में आज हम जो वीडियो आपके लिए लेकर उपस्थित हैं वो बाल मनोविज्ञान से है। यह महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज के अंतर्गत है, जिसमें आपको अभ्यास के लिए बराबर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हल करने के लिए दिए जाते रहे हैं। तो दोस्तों चलिए अभ्यास शुरू करते हैं। यह अतलहुतरी प्रश्न है, एक अंक के शब्द सीमा बीस है। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने अपने एक विज्ञप्ति के माध्यम से सूचित किया है कि परीक्षा तयशुदा कार्यक्रम के अनुसार ही होगी। 12 मार्च 2018 को समय 10 बजे से 1 बजे और कल से यानी 26 फरवरी 2018 से प्रवेश पत्र की कॉपी आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रति डाउनलोड कर सकते हैं। और ये भी बताया गया है कि परीक्षा के समय आपके पास अपनी योग्यता प्रमाण पत्र की अंतिम अंतिम योग्यता प्रमाण पत्र की प्रति, मूल प्रति आपके पास होनी जरूरी है और वो प्रमाण पत्र की प्रति जो कि ऑनलाइन फॉर्म भरते समय आपके पास मौजूद रही हो। तो चलिए दोस्तों अभ्यास शुरू करते हैं। आप कलम कागज लेके बैठ जाएं। जैसे ही स्क्रीन पे क्वेश्चन आए अपने उत्तर लिखें और उसका मिलान हमारे उत्तर से करें। इससे अपने तैयारी का आप आकलन कर सकते हैं और आवश्यक सुधार भी कर सकते हैं। तो चलिए पहला प्रश्न आपके लिए है, क्रेस्मर ने शरीर रचना के आधार पर व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? क्रेस्मर ने शरीर रचना के आधार पर व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? इसका उत्तर देखें। तीन, यानी व्यक्तित्व के इन्होंने तीन प्रकार बताए हैं क्रेस्मर ने। अगला प्रश्न, व्यक्तिगत विभिन्नता में संपूर्ण व्यक्तित्व का कोई भी ऐसा पहलू सम्मिलित हो सकता है जिसका माप किया जा सके, यह कथन किसका है? एक बार परिभाषा फिर से देख लें। व्यक्तिगत विभिन्नता में संपूर्ण व्यक्तित्व का कोई भी ऐसा पहलू सम्मिलित हो सकता है जिसका माप किया जा सके। अगर आपने हमारे पूर्व के वीडियो देखे होंगे तो आप इस प्रश्न का उत्तर आसानी से, बहुत आसानी से दे सकते हैं। इसका उत्तर देखें, स्किनर महोदय, यह कथन स्किनर महोदय का है। अगला प्रश्न, युयुत्सा मूल प्रवृत्ति का सहयोगी संवेग क्या होता है? यानी कि युयुत्सा जो मूल प्रवृत्ति है उसका सहयोगी संवेग क्या होगा? इसका जवाब दें। इसका उत्तर है क्रोध।
अगला प्रश्न, मानव स्वभाव के आधार पर सेल्डन महोदय ने व्यक्तियों के कितने प्रकार बताए हैं? यानी सेल्डन महोदय के अनुसार व्यक्तियों के कितने प्रकार हैं? इसका जवाब दें। इसका उत्तर है तीन, यानी इन्होंने भी तीन ही व्यक्तित्व के प्रकार बताए हैं। अगला प्रश्न, वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, यह परिभाषा किसने दी है? यह वातावरण की परिभाषा है, बताएँ कि किसने दी है। वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, यह रास महोदय का परिभाषा है, रास महोदय ने दिया है परिभाषा। अगला प्रश्न, सामान्यतः जन्म के समय शिशु की लंबाई कितनी होती है? जन्म के समय शिशु की लंबाई कितनी है? बताएँ इसका उत्तर। उत्तर है 50 सेंटीमीटर, लगभग 20 इंच। अगला प्रश्न, बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा जिसमें जन्म से परिपक्वावस्था तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है, यह परिभाषा किसकी है? फिर से देख लें, बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा जिसमें जन्म से परिपक्वावस्था तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है। इसका उत्तर है जेम्स ड्रेवर। यह परिभाषा जेम्स ड्रेवर महोदय की है। अगला, बालक के विकास की किस अवस्था को परिवर्तन की अवस्था कहा जाता है? इसका उत्तर देखें, किशोरावस्था को। किशोरावस्था परिवर्तन की अवस्था भी कहते हैं किशोरावस्था को। अगला प्रश्न, जिन पियाजे ने संवेदी पेशी अवस्था को कितने उप अवस्थाओं में बांटा है? यानी जिन पियाजे ने जो बाल विकास की अवस्था बताई है उनमें जो एक संवेदी पेशी अवस्था है वह कितने उप अवस्थाओं में बांटा हुआ है? यानी इन्होंने चार प्रकार बताए थे मुख्य प्रकार, और उस मुख्य प्रकार में जो संवेदी पेशी अवस्था है उसके कितने भाग हैं? उत्तर देखें, छह अवस्थाओं में उसके छह उप अवस्थाएँ होगी। अगला प्रश्न है, दो वर्ष के बालक को लगभग कितने शब्दों का ज्ञान होता है? यानी कि दो वर्ष के बालक का शब्दकोश कितना होता है, कितने शब्दों का? इसका उत्तर है 212 शब्द लगभग। अगला प्रश्न, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार सीखना एक संप्रत्यय निर्माण की प्रक्रिया है? फिर से देख लें, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार सीखना एक संप्रत्यय निर्माण की प्रक्रिया है? इसका उत्तर दें, यह स्विस मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे के अनुसार है।
अगला प्रश्न, सीखने के सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन के प्रतिपादक कौन है? यानी जो सीखने का सिद्धांत है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन, उसके प्रतिपादक कौन है? इसका उत्तर है स्किनर महोदय। अगला प्रश्न, सीखना आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन है, यह परिभाषा किसकी है? फिर से देख लें, सीखना आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन है, यह परिभाषा किसकी है? इसका जवाब दें। इसका उत्तर है क्रो एंड क्रो। अगला प्रश्न, सीखने के नियम, आंशिक क्रिया का नियम, अनुरूपता का नियम, प्रभाव का नियम आदि में से कौन सा नियम मुख्य नियम है? इसमें से आपको बताना है कि मुख्य नियम कौन से हैं। इसका उत्तर होगा प्रभाव का नियम। प्रभाव का नियम यानी परिणाम का नियम जो है मुख्य नियम है, बाकी गौण नियम है। अगला प्रश्न, यदि हम सीखने की गति को ग्राफ पेपर पर अंकित करें तो प्राप्त वक्र क्या कहलाएगा? इसका उत्तर दें। उत्तर है सीखने का वक्र। उस वक्र को सीखने का वक्र कहते हैं। अगला प्रश्न, स्मृति के प्रमुख चार सोपान कौन कौन से हैं? यानी चार सोपान, चार चरण कौन कौन से हैं जिससे स्मृति प्रक्रिया पूर्ण होती है? इसका उत्तर है अधिगम, धारण, प्रत्यास्मरण, अभिज्ञान। ये चार सोपान हैं स्मृति के, जिससे होकर स्मृति प्रक्रिया गुजरती है। और अगला प्रश्न है, रुचिकर विषय, शिक्षक का स्नेहपूर्ण व्यवहार, शांत वातावरण और अभ्यास का अभाव, इन कारकों में कौन सा कारक स्मृति पर नकारात्मक प्रभाव डालता है? फिर से देख लें, रुचिकर विषय, शिक्षक का स्नेहपूर्ण व्यवहार, शांत वातावरण और अभ्यास का अभाव, ये जो चार कारक हैं इनमें से कौन सा कारक स्मृति पर नकारात्मक प्रभाव डालता है? इसका उत्तर है अभ्यास का अभाव। यानी अभ्यास आप कम करेंगे तो स्मृति कमजोर होती जाएगी और जल्द ही भूल जाएँगे। अगला प्रश्न, रुचि गुप्त ध्यान है और ध्यान सक्रिय रुचि है। रुचि गुप्त ध्यान है और ध्यान सक्रिय रुचि है, यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? जवाब दें। इसका उत्तर है मैकडूगल। यह मैकडूगल महोदय का है। अगला प्रश्न, a survey of the education of gifted children, a survey of the education of gifted children, इस पुस्तक के लेखक कौन है?
इसका जवाब दें। इसका उत्तर है हैविंग हर्स्ट। हैविंग हर्स्ट महोदय ने पुस्तक लिखी है। अगला प्रश्न, ईएनटी के डॉक्टर किन अंगों से संबंधित रोगों का निदान करते हैं? बताएँ, बालक को कौन सा रोग होगा कि आप ईएनटी डॉक्टर के पास ले जाएँगे बच्चे को? इसका उत्तर है ईएनटी यानी कि ear nose and throat, ENT कान नाक गले के डॉक्टर। यानी अगर बालक को कान नाक गले से संबंधित प्रॉब्लम है तो आप इस डॉक्टर के पास बच्चे को ले जाएँगे। दोस्तों, ये रहा है आज का प्रश्न। आज के प्रश्न रहे हैं, आप हमसे जुड़ रहे, जुड़ के बराबर अभ्यास कर सकते हैं। बराबर ही प्रस्तुत किए जाते रहेंगे महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज, और हमसे जुड़ें और लाभ उठाएं। दोस्तों, इस वीडियो में साथ देने के लिए धन्यवाद और अगले वीडियो तक नमस्कार।